आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Largest tergite of thorax of cockroach is connected to. पूछा गया है जो लार्जेस्ट tergite होता है thorax ऑफ cockroach का, वो कहाँ से कनेक्टेड पाया जाता है। तो चलिए देखते हैं कि tergite का मतलब क्या होता है। तो tergite जो है ये एक स्क्लेरोटाइज्ड प्लेट, प्लेट होता है और ये स्क्लेरोटाइज्ड प्लेट जो है ये बेसिकली एज अ कवरिंग या फिर एज अ प्रोटेक्शन यूज होता है। और ये किस चीज में प्रोटेक्शन देते हैं, तो ये एज ए डोर्सल कवरिंग या फिर डोर्सल पार्ट जो कि पाया जाता है कॉकरोचेस में, उसको कवर अप करते हैं और इसी तरीके से उनको प्रोटेक्ट करते हैं फ्रॉम द एक्सटर्नल स्ट्रेस। तो अब देखते हैं कि कौन सा यहाँ पे tergite है जो कि लार्जेस्ट पाया जाता है। तो फर्स्ट है जो कि स्क्लेराइट ऑफ मेटाथोरैक्स बोला गया है और मेटाथोरैक्स जो है इसका tergite या फिर स्क्लेराइट जो है वो बहुत ही ज्यादा क्या होता है कि स्मॉल होता है या फिर मीडियम साइज का हम लोग कह सकते हैं, जिसकी वजह से ये लार्जेस्ट नहीं है। नेक्स्ट स्क्लेराइट ऑफ मेसोथोरैक्स। तो मेसोथोरैक्स का जो है ये लार्जेस्ट होता है और इसी कनेक्शन से क्या होता है कि मेटाथोरैक्स भी कवर हो जाता है। तो इसीलिए हम लोग सेकंड ऑप्शन को ही टिक करेंगे जो कि कवर अप करता है कॉकरोचेस को और प्रोटेक्ट करने में हेल्प करते हैं। वहीं sclerite of first abdominal segment बोला गया है, लेकिन यहाँ पे बहुत ही ज्यादा मिनिमल सेगमेंट पाया जाता है और लास्ट एब्डोमिनल सेगमेंट में तो स्क्लेराइट जो है वो भी बहुत ही ज्यादा मिनिमम पाया जाता है। तो इसलिए जो सबसे ज्यादा प्रोटेक्टेड एरिया होता है वो हो जाता है मेसोथोरैक्स और उसी को हम टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।